हेलो डियर फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे इस YouTube channel Pawan Gyan academy में। तो डियर स्टूडेंट, अगर आप LLB Entrance Exam की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें आपकी रीजनिंग के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। तो हम आज रीजनिंग के बारे में बात करेंगे। तो रीजनिंग में हम सिमिलरिटी मतलब समानता के बारे में पढ़ेंगे। जैसे कि क्वेश्चन जैसे चार से नौ का रिलेशन तो पच्चीस का क्या रिलेशन है, केपी का एल से मतलब I R का क्या रिलेशन है, यूपी का अगर लखनऊ से रिलेशन है तो राजस्थान का क्या रिलेशन है, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपके। तो केपी ये तो आते हैं आपके जी के पर डिपेंड करते हैं। ये आपके जैसे यूपी की राजधानी लखनऊ तो राज, रा, राजस्थान की क्या राजधानी है। और केपी और एलओ की क्वेश्चन नंबर जो दो है ये आपकी कोडिंग डिकोडिंग पर डिपेंड है, एंड फोर नॉन ये आपकी सीरीज पर डिपेंड है। जैसे कि चार नौ का संबंध है तो पच्चीस का किससे संबंध है, इसके मल्टीपल आंसर हो सकते हैं डियर स्टूडेंट। जैसे कि आप अपनी स्क्रीन देख रहे हैं, जिसके उनचास, एक सौ छब्बीस, छत्तीस, इक्यावन, तीस, ये प्राइम नंबर है उनचास। देख दो की पावर स्क्वायर करने पर तीन का पावर स्क्वायर करने पर, इसी प्रकार हम पाँच का स्क्वायर करेंगे तो पच्चीस, सात करोड़ उनचास, तो इसके उनचास एंड एक सौ छब्बीस दो की पावर स्क्वायर करने पर दो की पावर क्यूब प्लस वन करने पर चार आएगा, उसी प्रकार नौ आएगा। ऐसे पाँच की पावर स्क्वायर तो पाँच की पावर क्यूब करने पर प्लस वन करने पर आपका क्यूब की अकॉर्डिंग आपका एक सौ छब्बीस आंसर आएगा। अब हम करते हैं स्क्वायर, जैसे दो का स्क्वायर चार है तो तीन का स्क्वायर नौ है, इसी का पाँच का स्क्वायर पच्चीस है तो छः का स्क्वायर छत्तीस है, छत्तीस भी आंसर इसका। डी का अगर हम डी का बात करें तो जैसे कि चार दूनी आठ, चार तो ही है, चार दूनी आठ और एक नौ, इसी प्रकार पच्चीस दूनी पचास प्लस एक इक्यावन, ये भी राइट है। एंड अब आते हैं ऐड मतलब जोड़ने के ऊपर, जैसे चार पाँच चार पाँच नौ, इसी का पच्चीस सात चार, पच्चीस सात पाँच तीस। तो ये मल्टीपल आंसर हो सकते हैं, हम जब तक कोई आंसर नहीं देता जब तक आपके ऑप्शन में नहीं दिए हुए, क्योंकि इसके मल्टीपल आंसर आ सकते हैं, क्योंकि एनोलॉजी हमेशा मल्टीपल आंसर आते हैं, कोई फिक्स नहीं होता। इसलिए अगर आप एनोलॉजी के क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो ऑप्शन का होना जरूरी है। जैसे कि पाँच का रिलेशन पच्चीस है तो चार का रिलेशन क्या है, तो हम स्क्वायर करेंगे तो पच्चीस आएगा एंड गुणा करेंगे तो बीस आएगा। इसी प्रकार चार चौक सोलह और चार पंजे बीस, तो आंसर कुछ भी आ सकता है। जब तक ऑप्शन नहीं दिया तो आपको कैसे पता पड़ सकती है कि ये राइट आंसर है। ऑप्शन पर डिपेंड करता है ना वो तो आंसर के ऊपर। जैसे प्राइमिंग प्राइम नंबर होना चाहिए, डायरेक्ट होना चाहिए, स्क्वायर क्यूब मतलब स्क्वायर होना चाहिए, क्यूब उसका डायरेक्ट होना चाहिए, multiplication, division, add and alligation. अब हम क्वेश्चन की ओर चलते हैं। जैसे कि इक्कीस का तीन से रिलेशन है तो पाँच सौ चौहत्तर का इसमें से राइट आंसर है। आपके पास ये ऑप्शन तेईस, बयासी, सत्तानवे, एक सौ तेरह, तो हम तीन से डिवाइड करेंगे सात, तो ऐसे हम अगर सात से डिवाइड करेंगे तो एट्टी टू आंसर आएगा, इसलिए इसका राइट आंसर बी है। उसी प्रकार हम दूसरे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। और अठारह का रिलेशन तीस से है तो छत्तीस का रिलेशन किससे है, तो हम अठारह दूनी छत्तीस माइनस छः तीस हो जाएगा। उसी प्रकार छत्तीस दूनी बहत्तर माइनस छः छियासठ हो जाएगा, इसलिए इसका भी राइट आंसर डी है, मतलब छियासठ। ऐसे कि सत्रह का रिलेशन बावन से है तो एक का रिलेशन क्या है, तो सत्रह तीन इक्यावन और एक बावन, इसी प्रकार एक तिया तीन और एक चार, इसलिए इसका right answer option number B हो जाएगा। अब चलते हैं चौथे क्वेश्चन की ओर। तो तीन का रिलेशन अगर दो सौ तैंतालीस थे तो पाँच का रिलेशन क्या है, तो अगर हम तीन दो की तीन की पावर पाँच कर दें तो दो सौ तैंतालीस आएगा। उसी प्रकार हम पाँच की पावर पाँच कर दें तो इकतीस सौ पैंतीस राइट आंसर हो जाएगा। तो इसका right answer option number D है। क्वेश्चन नंबर पाँच में जैसे बीस की बीस का रिलेशन ग्यारह से तो एक सौ दो का रिलेशन किससे होगा, आपके पास ऑप्शन ए उनचास बावन इकसठ अट्ठानवे। तो हम अगर बीस में दो से डिवाइड कर देंगे और एक जोड़ देंगे तो ग्यारह आ जाएगा। इसी प्रकार में एक सौ दो में और अब दो से डिवाइड कर देंगे और एक ऐड कर देंगे तो बावन आंसर आएगा। क्वेश्चन नंबर छः में डियर स्टूडेंट अगर बयालीस का रिलेशन बीस से है तो चौंसठ का रिलेशन किससे होगा, इकतीस बत्तीस तैंतीस चौंतीस। अगर हम बयालीस में दो से डिवाइड कर दें और एक माइनस कर दें तो बीस आएगा। उसी प्रकार हम चौंसठ में दो से डिवाइड कर दें और एक सब्ट्रैक्शन मतलब माइनस कर दें तो इकतीस आंसर आएगा। क्वेश्चन नंबर सात में पूछा है डियर स्टूडेंट अगर एक सौ इक्कीस का रिलेशन हमारा बारह है तो पच्चीस का रिलेशन किससे होगा, एक दो छः। तो डियर स्टूडेंट एक सौ इक्कीस आपका ग्यारह का क्यूब है और ग्यारह का क्यूब है। इसी प्रकार पच्चीस पाँच का क्यूब है तो पच्चीस और एक पाँच एक छः, ग्यारह और एक बारह, इसलिए इसका राइट आंसर छः is the right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ की ओर चलते हैं। अगर छः का रिलेशन दो सौ बाईस से है तो सात का रिलेशन किससे होगा, अगर हम छः का क्यूब और छः कर दें दो सौ सोलह और छः दो सौ बाईस हो जाएगा। उसी प्रकार हम सात का क्यूब और सात जोड़ दें तो साढ़े तीन सौ इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नौ में देखो अगर छब्बीस का रिलेशन पाँच से है तो पैंसठ का रिलेशन किससे होगा, तो अगर छब्बीस में पाँच हम पच्चीस और एक छब्बीस होता है क्योंकि पाँच का दे रखा है। इसी प्रकार अट्ठू अट्ठू चौंसठ एक पैंसठ, इसलिए इसका राइट आंसर आठ हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस, अगर पच्चीस का रिलेशन एक सौ पच्चीस से है तो छत्तीस का रिलेशन किससे होगा, तो पचम पच्चीस और पाँच का क्यूब, उसी पर छः का छः तो छः का क्यूब कर देंगे तो दो सौ सोलह इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब चलते हैं ग्यारहवें क्वेश्चन की ओर। अगर चौदह का रिलेशन नौ से है तो छब्बीस का रिलेशन किससे होगा, अगर हम चौदह में दो से वो भाग दे दें, दो जोड़ दें तो सात दूनी चौदह और दो नौ हो जाएगा। उसी प्रकार तेरह दूनी छब्बीस और दो पंद्रह हो जाएगा। Option number C is the right answer. अगर आठ का रिलेशन अट्ठाईस से तो सत्ताईस का रिलेशन किससे होगा, दो का क्यूब कर दें और तीन का क्यूब प्लस एक कर दें तो हमारा अट्ठाईस हो जाता है। इसी प्रकार तीन का क्यूब कर दें, चार का क्यूब प्लस एक हो जाएगा, चौंसठ प्लस एक पैंसठ हो जाएगा।
अब चलते हैं तेरहवें क्वेश्चन की ओर। अड़सठ का रिलेशन एक सौ तीस से है तो साढ़े तीन सौ का रिलेशन किससे होगा? हम चार का क्यूब और चार कर दें तो अड़सठ हो जाएगा। उसी प्रकार पाँच का क्यूब और पाँच कर दें तो एक सौ तीस हो जाएगा। अगर सात का क्यूब और सात जोड़ दें तो साढ़े तीन सौ हो जाएगा। इसी प्रकार हम छः का क्यूब एवं छः जोड़ दें तो हमारा आंसर दो सौ बाईस हो जाएगा। Option number C is the correct answer हो जाएगा। अब चलते हैं चौदह क्वेश्चन की ओर। तो एक का रिलेशन एक से है तो पच्चीस का रिलेशन किससे होगा? हम एक का क्यूब कर दें तो एक ही आएगा, अगर एक का क्यूब भी कर दें तो भी एक ही आएगा। अगर हम पाँच का क्यूब कर दें पच्चीस आएगा और पाँच का क्यूब कर दें तो एक सौ पच्चीस आएगा, इसलिए इसका राइट आंसर एक सौ पच्चीस होगा। यहाँ पर बहुत सा लॉजिक लग रहे हैं लेकिन प्रॉब्लम के अनुसार क्यूब का लॉजिक ऐसे ही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में डियर स्टूडेंट, कि अगर छः का रिलेशन अठारह सौ चार का रिलेशन किससे होगा? तो तो छः दूनी छः का अगर स्क्वायर करते हैं तो छत्तीस होता है, छत्तीस में हम दो से डिवाइड कर दें तो आपका अठारह बचता है। इसी प्रकार चार का सोलह, सोलह से अगर दो से डिवाइड करते तो आठ। Option number C is the correct answer. अगर बयालीस का रिलेशन छप्पन से है तो बहत्तर का रिलेशन किससे होगा? अगर हम छः छः छत्तीस और छः कर दें तो बयालीस हो जाएगा। उसी प्रकार सात सत्तर उनचास और सात कर दें छप्पन हो जाएगा। उसी प्रकार अट्ठू अट्ठू चौंसठ और आठ कर दें बहत्तर हो जाएगा। उसी प्रकार नौ नौ इक्यासी नौ नब्बे, इसलिए इसका नंबर बीस नब्बे इज द राइट आंसर. अगर उनचास का नंबर इक्यासी से है तो सौ का रिलेशन किससे होगा? और सात सत्तर उनचास कर दें नौ नौ इक्यासी कर दें, मतलब डायरेक्ट हम स्क्वायर कर रहे हैं, दस दम सौ और दो का गैप है तो हम इसमें भी दो का गैप देंगे, बारह का एक सौ चौवालीस, इसलिए B is the right answer. अब तेरह का अठारह चलते हैं, अगर नौ का रिलेशन अस्सी से है तो सौ का रिलेशन किससे होगा? तो नौ का स्क्वायर माइनस एक करते हैं तो अस्सी होता है। उसी प्रकार सौ का स्क्वायर करने पर माइनस एक करने पर निन्यानवे होता है, वो एक हज़ार करने पर नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे होता है। ये आपका option number D is the right answer हो जाएगा। अब उन्नीस में चलते हैं, सात हज़ार पाँच सौ चौरालीस का रिलेशन अगर हम पाँच हज़ार तीन सौ बासठ से है तो चार हज़ार छः सौ तिहत्तर रिलेशन किससे होगा? तो डियर स्टूडेंट अगर आप गौर से देखो तो दो दो डिवाइड हो रहा, मतलब दो दो मतलब इसमें से घट रहा, सब्ट्रैक्शन हो रहा। इसी प्रकार हम इसमें से दो दो सब्ट्रैक्शन कर देंगे, मतलब घटा देंगे तो चार में से दो गए तो दो, और छः में दो गए तो चार, सात में दो गए तो पाँच, तीन में दो गए तो एक, तो दो चार पाँच एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस है डियर स्टूडेंट, बत्तीस सौ पैंसठ में तैंतालीस छिहत्तर का रिलेशन है तो छियालीस सौ तिहत्तर से किससे रिलेशन होगा? अगर हम इसमें से एक एक मतलब सब्ट्रैक्शन मतलब एक एक जोड़ दें तो हमारा फोर थ्री सेवन सिक्स आंसर आएगा। उसी प्रकार इसी में भी हम वन वन जोड़ दें तो five seven eight four is the right answer हो जाएगा। Option number D is the correct answer. Question number चौबीस में डियर स्टूडेंट, अगर हमारा पाँच का रिलेशन एक सौ चौबीस से है तो सात का रिलेशन किससे होगा? पाँच का क्यूब करने पर एक सौ पच्चीस आता है, उसमें से एक घटाएं तो एक सौ चौबीस आ जाएगा। इसी प्रकार हम सात का क्यूब करेंगे उसमें से एक घटाएंगे तो तीन सौ बयालीस इसका राइट आंसर आएगा। एंड पच्चीसवां क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट, अगर पाँच का रिलेशन छत्तीस तो छः का रिलेशन किससे होगा? तो पाँच है छः छः छत्तीस, छः है सात सत्तर उनचास, एक छोड़ के एक का हम स्क्वायर कर देंगे तो इसका भी राइट आंसर है। अब चलते हैं छब्बीस की ओर। छब्बीस में पूछा अगर सोलह का रिलेशन छप्पन से है तो बत्तीस का किससे रिलेशन होगा? तो अगर सोलह से हम थ्री पॉइंट फाइव की मतलब मल्टीप्लिकेशन करें, गुणा करें तो छप्पन आएगा। उसी प्रकार बत्तीस में थ्री पॉइंट फाइव की गुणा करें तो एक सौ बारह आएगा। Option number B is the right answer. Question number सत्ताईस में पूछा है डियर दो का रिलेशन सात से है तो छः का रिलेशन किससे होगा? तो दो का रिलेशन सात से है तो दो का क्यूब प्लस तीन सात होता है, दो चार और तीन सात। उसी प्रकार छः तीन छत्तीस और तीन उनतालीस is the right answer. Question number अट्ठाईस में पूछा है डियर स्टूडेंट, अगर सात का रिलेशन सत्रह से तो पचास का रिलेशन किससे होगा? तो सात दूनी चौदह तीन सत्रह, उसी पर पचास दूनी सौ और चार तेईस दूनी छप्पन प्लस चार तेईस आंसर आएगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस में पूछा है डियर स्टूडेंट, एक का रिलेशन आठ से है तो सत्ताईस का रिलेशन किससे होगा? एक का क्यूब एक, दो का क्यूब आठ, उसी प्रकार तीन का क्यूब सत्ताईस और चार का क्यूब चौंसठ। Option number D is the right answer. And इकतीस में पूछा है डियर स्टूडेंट, अगर तीन का रिलेशन सत्ताईस से है तो सात का रिलेशन किससे होगा? हम तीन का क्यूब कर दें सत्ताईस, उसी प्रकार सात का क्यूब कर दें दो सौ तैंतालीस, तीन सौ तैंतालीस, इसलिए डी आंसर राइट। नौ का क्यूब अगर अट्ठाईस है तो छप्पन का किससे रिलेशन है? तो नौ तिया सत्ताईस और एक अट्ठाईस, उसी प्रकार छप्पन तिया एक सौ अड़सठ प्लस एक एक सौ उनसठ, तो इसलिए option number D. Option number तीन है, क्वेश्चन नंबर तैंतीस है कि छः का रिलेशन दो से तो आठ का रिलेशन किससे होगा? और छः में दो से डिवाइड करें तो तीन आएगा, तीन में से एक गया दो, उसी प्रकार आठ दो में करेंगे चार, चार में से एक गया तीन। ऑप्शन नंबर बी। आप चलते हैं लास्ट अंतिम क्वेश्चन के ऊपर। एक का रिलेशन आठ से तो चार का रिलेशन किससे होगा? एक का क्यूब कर दिया, तीन का दो का क्यूब कर दिया, दो का स्क्वायर कर दिया तो चार का क्यूब कर दिया, चौंसठ। Option number A is the right answer. I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर करना ना भूलें। और भी ऐसी एजुकेशन वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते हैं, जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। थैंक्स।